आज की इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि एडोब फोटोशॉप में फ़ोटो को गोरा कैसे किया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास कुछ इस प्रकार से पहले का फ़ोटो था, उसको मैंने कुछ इस तरीका से एडिट कर कर गोरा बनाया है। अगर आप भी एडोब फोटोशॉप के अंदर किसी भी फोटो को गोरा बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। वीडियो अगर जो आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में एडोब फोटोशॉप को ओपन कीजिए। चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। जब आपका एडोब फोटोशॉप ओपन हो जाएगा तो सबसे पहले आपको उस फोटो को ओपन कर लेना है जिस फोटो को आप एडिट करना चाहते हैं। तो चलिए मैं फ़ोटो को ओपन कर लेता हूँ। फ़ोटो को ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा, फाइल पर क्लिक कीजिए, ओपन पर क्लिक कीजिए, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, या फिर अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ बटन को भी प्रेस कर सकते हैं। चलिए मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ। जहाँ भी आपने फ़ोटो को सेव कर कर रखा होगा उस फोटो को सिलेक्ट कीजिए, ओपन पर क्लिक कर कर एडोब फोटोशॉप के अंदर यह फोटो आपका ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसी फोटो को मैं क्या करूँगा, आपको गोरा बनाकर दिखाऊंगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से आपको ध्यान देना है। एक फ़ोटो तो यहाँ पर देख सकते हैं, जिस फोटो को मैं एडिट करूँगा उस फोटो को यहाँ पर देखिए मैं ओपन कर लिया हूँ, जो कि काफ़ी ब्लैक है और इसका फेस काफ़ी डार्क आपको दिख रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक इमेज को मैं और ओपन करूँगा जिसका फेस गोरा होगा और काफ़ी उजला यानी कि वाइट में होना चाहिए। तो चलिए मैं एक फ़ोटो को और ओपन कर लेता हूँ। तो दोबारा से मैं फाइल पर क्लिक करता हूँ, ओपन पर क्लिक करता हूँ और जो फोटो का जो फेस गोरा है चलिए उस फोटो को मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा फ़ोटो ओपन हो चुका है जिसका फेस गोरा है। तो आपको भी एक फ़ोटो को और ओपन करना होगा जिसका फेस गोरा होगा। अगर आपके पास कोई फ़ोटो है जिसका फेस गोरा है तो आप उस फोटो को ओपन कर लीजिए, या फिर दोस्तों आपको इंटरनेट पर जाना है, वहाँ पर आपको लिखना है गोरा फेस गर्ल, तो देखिए वहाँ पर बहुत सारा आपको इमेज दिखाई देगा। तो जो भी आपको लगे कि इसका फेस गोरा है, अच्छा है, तो उसको आप डाउनलोड कर लीजिए और दोबारा से आपको एडोब फोटोशॉप में कुछ इसी प्रकार से ओपन कर लीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार से आपको काम कर लेना है। अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो इमेज यह गोरा वाला है इसको मैं आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, टूल बार में आना होगा। चलिए मैं टूल बार में आपको जूम कर कर दिखाता हूँ। आपको कुछ इस प्रकार से टूल बार में ऑप्शन मिलेगा। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आई ड्रॉप टूल का, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस टूल को आपको एक बार क्लिक कर कर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, जो फोटो आपने ओपन किया था गोरा वाला उस पर आपको कहीं पर क्लिक कर देना। जहाँ भी आपको लगे कि फेस क्लियर है, साफ है, गोरा है, तो वहाँ पर जाकर इस टूल का टूल को ले जाकर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर आपका यहाँ पर जो यह फेस का कलर रहेगा यहाँ पर अप्लाई हो, हो जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। इतना काम ही सिर्फ आपको गोरा वाला फेस को करना है, यानी कि गोरा वाला इमेज का यूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस फोटो को यहाँ से क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ कर देना है कुछ इस प्रकार से। क्लोज़ करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से अपने फ़ोटो को यहाँ पर ले ले लीजिएगा जिस फोटो को आप गोरा बनाना चाहते हैं। अब देखिए यहाँ से आपको ध्यान देना है।
उसके बाद आपको यहाँ पर लेयर पैनल दिख रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपके एडोब फोटोशॉप में यह लेयर पैनल शो नहीं कर रहा है तो इसको आप ऑन कर लीजिए। ऑन करने के लिए विंडो पर क्लिक कीजिए, लेयर पर टिक कर दीजिएगा तो आपका लेयर पैनल यहाँ से ऑन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो विंडो पर क्लिक कर कर आप लेयर वाले ऑप्शन को टिक कर दीजिएगा तो आपका लेयर पैनल ऑन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जब आपका लेयर पैनल ऑन हो जाएगा तो देखिए आपको जो फोटो यहाँ पर आपका ओपन होगा, यहाँ पर देखिए आपको लेयर दिखाई देगा जो फोटो आपने ओपन किया होगा। उसके बाद देखिए आपको जब नीचे जब लेयर बार में जब नीचे आएगा तो देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जैसा कि मैं आपको जूम कर दिखा देता हूँ। कुछ इस टाइप से मिलेगा, आधा ब्लैक रहेगा और आधा वाइट रहेगा, सर्कल की तरह रहेगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जब आप ऊपर आएगा तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सोल्ड कलर का, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो कलर आपने जो फेस का गोरा था उस कलर को आपने सिलेक्ट किया था वो यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आई बटन को प्रेस करना है। चलिए मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आई बटन को प्रेस करता हूँ। जब आप कंट्रोल प्लस आई बटन को प्रेस कीजिएगा तो देखिए आपका इमेज आपके सामने आ जाएगा और जो कलर का पट्टी था वो हट चुका है। अब देखिए उसके बाद दोबारा से आपको टूल बार में आना है। टूल बार में आने के बाद दोस्तों इस बार आपको ब्रश टूल को सिलेक्ट करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको मिल जाएगा ब्रश टूल, इस टूल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर आएगा तो देखिए यहाँ पर कुछ सेटिंग मिलेगा, जिसमें दोस्तों आपको मोड में यहाँ पर नॉर्मल को सिलेक्ट कर लेना है, नॉर्मल आपका रहना चाहिए। ओपासिटी में हंड्रेड और फ्लो में भी हंड्रेड रहना चाहिए। उसके बाद जो आपका ब्रश साइज रहना चाहिए, देखिए यहाँ पर आपको मिल रहा होगा ब्रश साइज। यहाँ पर देखिए आपको बहुत प्रकार का ब्रश साइज मिलेगा, लेकिन जो ब्रश आपको ब्लर रहेगा वही आपको सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं ये जो तेरह नंबर वाला ब्रश है इसको मैंने सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको बाहर क्लिक कर देना है। बाहर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, दोबारा से आपको लेयर पैनल में आना। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर लेयर पैनल में आ चुका हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा नॉर्मल का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके अंदर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सॉफ्ट लाइट का, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, अब आपको सिंपल सा अपने पिक्चर पर आना है जिस, जिस पिक्चर को आप गोरा करना चाहते हैं। तो चलिए मैं कुछ इस प्रकार से अपने इमेज को कंट्रोल प्लस की सहायता से मैं बड़ा कर लेता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। बड़ा करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, अब आपको ब्रश टूल आपका सेलेक्ट रहेगा, राइट क्लिक करना है, थोड़ा सा ब्रश का साइज बड़ा छोटा अपने हिसाब से कर लीजिएगा। चलिए मैं थोड़ा सा ब्रश का साइज इतना बड़ा मैं कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों सिंपल सा इसको आपको कुछ इस प्रकार से चलाना है, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। तो आपका इमेज यहाँ पर गोरा होता दिखेगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपको ब्रश का यूज करना है अपने पूरे फेस पर, तो कुछ इस प्रकार से आपको करना होगा। तो चलिए मैं फटाफट जल्दी से करता हूँ, आप भी कर लीजिएगा। इसमें आपको एक बात का ध्यान देना है कि आप इस ब्रश का यूज आँख पर नहीं कीजिएगा, वरना फ़ोटो ख़राब हो जाता है, यानी कि आँख जो होगा ब्लर हो जाएगा, तो इसलिए आँख पर इस ब्रश का यूज नहीं कीजिएगा, बाकी हर जगह आप कर सकते हैं।
तो चलिए मैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पर देखिए मैं कर रहा हूँ। तो आप भी अपने फेस को कुछ इस तरीक़ा से, ब्लैक फेस है तो उसको आप गोरा बना सकते हैं। कितना आसान तरीका मैंने आपको बता दिया है। तो कुछ इस प्रकार से आप कर लीजिएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि आप एडोब फोटोशॉप के अंदर कोई भी ब्लैक फ़ोटो है यानी कि डार्क इमेज है तो उसे आप कुछ इस प्रकार से कोई एक अलग सा गोरा फेस का इमेज डाउनलोड कर कर उसे उसे भी आप गोरा बना सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो फेस था कुछ जो कि काफ़ी ब्लैक था, डार्क था, उसको मैंने कुछ इस प्रकार से यहाँ पर गोरा बना दिया है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप काम कर कर कोई भी इमेज को गोरा बना सकते हैं। अब देखिए दोस्तों आपको लेयर वाले में आना है, उसके बाद आपको जो आपका फ़ोटो का लेयर है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं इस फोटो को और गोरा बनाना चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एल बटन को प्रेस कीजिए। उसके बाद यहाँ पर लेवल का ऑप्शन खुलेगा। तो इसमें दोस्तों आपको यहाँ पर वन टू थ्री रेंज मिल रहा है, तो इस वाले रेंज को पकड़कर थोड़ा सा आप आगे लाइएगा तो देखिएगा थोड़ा सा फोटो में ब्राइटनेस बढ़ेगा। तो आप चाहें तो इसका भी यूज अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो चलिए मैं इतना ब्राइटनेस मैं बढ़ाया हूँ, उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एम बटन को प्रेस कर कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर कर्व्स ऑन हो जाता है। तो ये जो बीच का आपको लाइन मिल रहा है इसको पकड़कर थोड़ा सा आप ऊपर की ओर ले जाइएगा, तो देखिएगा फ़ोटो में आपका लाइट बढ़ेगा। तो इसका ये दोस्तों आप अपने फ़ोटो का अनुसार कीजिएगा। अगर आपके फ़ोटो में लाइट का ज़रूरत है तो आप इसको बढ़ाइएगा या, या फिर आप इसका अप्लाई नहीं कीजिएगा। चलिए इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि फ़ोटो काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है, तो इसको यहाँ से मैंने कैंसिल कर दिया। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा फ़ोटो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, यानी कि गोरा बन चुका है। तो चलिए इसको मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के लिए फाइल पर क्लिक कीजिए, सेव पर क्लिक कीजिए। जहाँ भी आप सेव करना चाहते हैं अपने लोकेशन को सिलेक्ट कीजिए। फॉर्मेट में आपको यहाँ पर जेपीजी को सिलेक्ट कर लेना है और इसको दोस्तों आपको कोई फाइल नेम दे देना है जो भी आप देना चाहते हैं, और यहाँ से आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ से भी आपको ओके कर देना है, तो आपका यह इमेज सेव हो जाएगा। अब चलिए मैं दोनों इमेज को ओपन कर कर आपको दिखा देता हूँ। तो इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ और दोनों इमेज को मैं ओपन कर कर दिखा देता हूँ कि दोनों में अंतर आपको क्या दिख रहा है। चलिए यहाँ से मैं दोनों इमेज को ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह जो मेरा फ़ोटो था पहले का था, यह जो मेरा फ़ोटो था पहले का था और उसको मैंने आपके सामने कुछ इस प्रकार से एडिट किया है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप एडोब फोटोशॉप के अंदर कोई भी ब्लैक फ़ोटो है तो उसको आप गोरा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर यह वीडियो आपको ठीक लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर चैनल इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।